तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, what were the limitations of Döbereiner's classification. तो जो यहाँ पे Döbereiner's classification था या ट्राइड्स था, उसके यहाँ पे कुछ लिमिटेशंस थी, वो हमें यहाँ पे बतानी है कि क्या लिमिटेशंस थी। तो उस टाइम पर यहाँ पे जितने भी एलिमेंट्स थे उनको यहाँ पे ट्राइड्स में क्लासीफाइड नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे जो उनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज़ थी उनका अगर मैं यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट्स का एवरेज मास निकालूं तो वो यहाँ पे डिफरेंट आ रहा था। जैसे कि हमने यहाँ पे पहले वाले क्वेश्चन में पढ़ा था, जो हमारे यहाँ पे Döbereiner's ट्राइड्स था उसमें जो सिमिलर प्रॉपर्टीज़ को अगर हम यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर के एटॉमिक मास में लगाएं तो वहाँ पे होता क्या था, फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट का जो यहाँ पे एवरेज मास था वो हमारे यहाँ पे सेकंड एलिमेंट्स के बराबर होता था। तो वहाँ पे हो क्या रहा था, जो हमारे यहाँ पे Döbereiner's ट्राइड्स था उसको सिर्फ कुछ ही एलिमेंट्स फॉलो कर रहे थे। अगर मैं एग्जांपल की बात करूँ तो वो हमारे यहाँ पे क्या था, लिथियम, सोडियम एंड पोटेशियम। तो जो हम यहाँ पे लिथियम एंड पोटेशियम का एवरेज मास ले रहे थे वो हमारे यहाँ पे सोडियम के बराबर था, मतलब मिडल एलिमेंट्स के बराबर था। बट ये सारे एलिमेंट्स उसको फॉलो नहीं कर रहे थे। तो मैं यहाँ पे इसका एग्जाम्पल बता देता हूँ और इसमें आपको यहाँ पे क्या लिखना है वो आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। तो सिमिलर प्रॉपर्टीज़ में हम यहाँ पे नाइट्रोजन ले लेते हैं। तो नाइट्रोजन का सिंबल हमारे यहाँ पे क्या होता है, एन होता है। और इसका जो हमारे यहाँ पे एटॉमिक मास था वो हमारे यहाँ पे कितना है, 14 है। फिर हम यहाँ पे सिमिलर प्रॉपर्टीज, सिमिलर प्रॉपर्टीज का मतलब यहाँ पे होगा क्या, जो इनके यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो यहाँ पे क्या होंगे, सेम होंगे। तो जो हमने यहाँ पे Döbereiner's ट्राइड्स में जो प्रॉपर्टीज पहले ली थी लिथियम, सोडियम एंड पोटेशियम, उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 थे। तो इसका मतलब हम यहाँ पे कह सकते हैं वो यहाँ पे एक तरह के क्या है, सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज को शो कर रहे हैं। सेम मैं यहाँ पे क्या लूँगा, नाइट्रोजन लूँगा, फॉस्फोरस लूँगा और आर्सेनिक लूँगा, और तीनों के जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे वो हमारे यहाँ पे कितने होंगे, 5 होंगे। अब मैं यहाँ पे ले लेता हूँ फॉस्फोरस, ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, फॉस्फोरस हो जाएगा। इसको हम यहाँ पे पी से डिनोट करते हैं और इसका जो एटॉमिक मास होगा वो हमारे यहाँ पे 30.97 होता है, अप्रोक्स में हम यहाँ पे 31 ले सकते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ आर्सेनिक की। आर्सेनिक का जो हमारा सिंबल होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, ए एस होता है, और इसका जो एटॉमिक मास होता है वो हमारे यहाँ पे होता है 74.92, अप्रोक्स में यहाँ पे 75 ले सकते हैं। और इन तीनों का जो एटॉमिक नंबर होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है 7, फॉस्फोरस का यहाँ पे 15 और आर्सेनिक का यहाँ पे 33। और तीनों में ही जो यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तीनों का ही जो हमारे यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो हमारे यहाँ पे कितने होते हैं, 5 होते हैं। कितने होते हैं, 5। पर ये हमारे यहाँ पे Döbereiner ट्राइड्स को फॉलो नहीं करे, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट्स का एवरेज मास निकालूं तो वो हमारे यहाँ पे फॉस्फोरस के बराबर नहीं है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट और थर्ड का एवरेज मास निकालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ यहाँ पे आप लिख सकते हो average mass of first and third element. मैं यहाँ पे सिंपल एवरेज मास लिख रहा हूँ। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, fourteen plus seventy five divided by two. अब यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, यहाँ पे कितना होगा, five four nine and seven one eight हो जाएगा and divided by two. Divide कर लेते हैं, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट पॉइंट फाइव। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ गया, फोर्टी फोर पॉइंट फाइव, जो कि यहाँ पे हमारा फॉस्फोरस से बिल्कुल भी आसपास नहीं है, बिल्कुल मैच ही नहीं कर रहा। इसका मतलब हमारे यहाँ पे जो डोबेराइनर ट्राइड्स था वो यहाँ पे क्या हो गया, फेल हो गया, ये बाकी एलिमेंट्स इसको फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या है, इसकी लिमिटेशन है। होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।